Hello, welcome to Rahman chemistry academy. अब हम resonance के पार्ट थ्री पे आने आ रहे हैं। जैसा कि आप प्रीवियस वीडियो पे देख रहे हैं कि हम लोग जीओसी पे वर्कआउट कर रहे हैं, ताकि मैं बेसिक से छोटी छोटी बातें मैं जीओसी की बात करूं। resonance काफ़ी बड़ा हो गया है। एक्चुअली मैं कोशिश कर रहा था कि थोड़ा छोटा बट शॉर्ट में नहीं हो सकता, क्योंकि मैं बेसिक कंसेप्ट अगर क्लियर करने की बात करूं तो आपको हर एक छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देना पड़ेगा। अब मेरा जो टॉपिक है आज का resonance के लिए, बेसिकली हम केटायंस पे डिस्कस करना चाहते हैं। केटायंस की कंडीशन में अगर कार्बन में प्लस चार्ज प्रेजेंट है और ये halogen एटम प्रेजेंट हो तो क्या होगा resonance इफेक्ट का। कहते हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन सब प्रेजेंट है, ये सब resonance इफेक्ट शो करते हैं, बट not same, बराबर पोटेंशियल, बराबर कंडीशन के नहीं होते हैं। दे एग्जिस्ट डिफरेंट, क्योंकि रीजन इसके पीछे अगर आप आएँ तो हम जानते हैं कि फ्लोरीन का एटॉमिक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पर अगर हम बात करें तो हम सब जानते हैं कि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। आप सब जानते हैं that is equal to two S two होता है और आउटर मोस्ट में उसके पास होता है टू पी फाइव, मतलब सेकेंड पीरियड में आते हैं और ये कंडीशन अप्लाई होगी। कार्बन में भी अगर आएंगे तो कार्बन का भी आप जानते हैं इसका कॉन्फ़िगरेशन आउटर मोस्ट में होता है टू एस टू और इसका होता है टू पी टू, अगर आपको याद हो वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। तो दोनों का जो एनर्जी लेवल है टू एस टू पी का अगर सेम होता है तो जाहिर सी बात है इफेक्टिव ओवरलैपिंग होगी, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं इसका resonance ज़्यादा इफेक्टिव होगा एज कॉम्पेयर टू अगर हम बात करें क्लोरीन की बात करें या फ्लोरीन की या ब्रोमीन की, ब्रोमीन की बात करें, आयोडीन की, इनका टू पी होगा, इसके पास ऑर्बिटल, इसके पास थ्री पी, इसके पास फोर पी, इसके पास फाइव पी ऑर्बिटल। कार्बन से जितना ज़्यादा वो करीब आएंगे प्लस चार्ज का अगर ये ग्रुप अटैच्ड होगा तो जाहिर सी बात है कि ओवरलैपिंग में फ़र्क आएगा। ओवरलैपिंग में क्या फ़र्क है देखिए आप समझ पाएंगे। हमेशा रखिएगा जब भी हम halogen के साथ कोई carbocation प्रेजेंट है, उसे अटैच्ड है, तो वहाँ पे इंडक्टिव इफेक्ट अप्लाई नहीं करते, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम लोग अप्लाई करेंगे resonance इफेक्ट की बात करेंगे जब प्लस चार्ज के साथ प्रेजेंट है। जैसे यहाँ पे देखिए बताया मैंने फ्लोरीन प्रेजेंट है, यहाँ पे कार्बन टू प्लस प्रेजेंट है, carbocation प्रेजेंट है यहाँ पे, तो फ्लोरीन यहाँ से आसानी से इफेक्टिव ओवरलैपिंग कर सकता है। That is called two P two P overlapping हम लोग कहते हैं इसको, that is called two P two P overlapping, बड़ा इफेक्टिव होगा यहाँ पे। यहाँ पे थ्री पी टू पी थोड़ा लेस इफेक्टिव होगा क्योंकि गैप, एनर्जी गैप बहुत बढ़ जाएगा। यहाँ पे four P five two two P उससे उससे ज़्यादा कम होगा और ये तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी इसमें, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाएंगे ओवरलैपिंग, आयोडीन वाले जो हेल्प कर पाएंगे बहुत मुश्किल है, बट ओवरलैपिंग होगी। बट जितना बेहतरीन इफेक्टिव ओवरलैपिंग अगर हम बात करें सेम लेवल पे तो वो फ्लोरीन और सी एस टू प्लस के। तो ये ऑर्डर हमने लिखा है कि स्टेबिलिटी का ओवरलैपिंग का ऑर्डर अगर आप देखें, F C S two plus is more than C L C S two plus is more than B R C S two plus is more than I C S two plus. इसी तरह से अगर आप आएंगे carbocation की अगर बात करते हैं, C F three plus, C C L three plus, C F B R three plus, C I three, सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा तो वो सी एफ थ्री प्लस होगा, सी सी एल थ्री प्लस होगा, उसके बाद आपका सी बी आर थ्री प्लस, उसके बाद C H C I three plus. लेकिन अगर आप कंपेरिजन करते हैं N H two C S two plus carbocation और सी एच टू एफ में, उस कंडीशन में प्रॉब्लम क्या होगी कि nitrogen is a very good donor atom, अच्छा डोनर एटम होगा because इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन से कम होगी, जिसकी वजह से नाइट्रोजन की जो इफेक्टिव ओवरलैप होगी वो ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू अगर हम माने तो ये आसानी से इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा एज कंपेयर टू फ्लोरीन। यहाँ पर रीजन क्या होगा, सिंपल इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की वजह से। इसकी हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम हमेशा रखिएगा फोन होता है, F O N phone, F for fluorine, O for oxygen, N for nitrogen. तो जितना कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा इलेक्ट्रॉन डोनर उतना बढ़िया होगा।
इसलिए नाइट्रोजन यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेट कर पाएगा, फ्लोरीन यहाँ पे भी करेगा, लेकिन इस एज कंपेयर टू नाइट्रोजन इसकी थोड़ी सी मुश्किल होगी बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से। ये था बेसिकली carbocation की कंडीशन halogen के साथ। अब हम आएंगे carbonanion की बात करेंगे। जब एनायंस हमारे पास प्रेजेंट है तो उसमें स्टेबिलिटी की क्या कंडीशन होती है, हम वो जानने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं हमारे पास एन एच टू प्रेजेंट है, सी एच टू माइनस। मैंने पहले कहा कि अगर डायरेक्टली लिंक हो तो कोई बात होती है, यहाँ पे कार्बन से दो, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आप यहाँ पे इंडक्टिव इफेक्ट की बात करेंगे, that is called minus I effect. तो माइनस आई इफेक्ट यहाँ पे होगा, जाहिर सी बात इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होगी, सी एच टू निगेटिव है। एन ओ टू प्लस इसकी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग टेंडेंसी और ज़्यादा होती है, जैसा कि हम जानते हैं कि माइनस आई इफेक्ट का ऑर्डर आपको बताया गया है, इंडक्टिव इफेक्ट में आप चेक करना, वहाँ एन ओ टू की प्रायोरिटी हमेशा एन एच टू से ज़्यादा होती है, तो एन ओ टू और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पुल करेगा। जितना ज़्यादा माइनस आई इफेक्ट बढ़ेगा उतना ज़्यादा carbonanion की स्टेबिलिटी बढ़ती है, जितना ज़्यादा माइनस आई इफेक्ट बढ़ेगा उतना ज़्यादा carbocation की स्टेबिलिटी कमज़ोर होती है। हमेशा याद रखिएगा, जितना प्लस आई इफेक्ट बढ़ेगा carbonanion की स्टेबिलिटी घटेगी, जितना प्लस आई इफेक्ट बढ़ेगा carbocation की स्टेबिलिटी बढ़ती है। तो यहाँ पे देखिए प्लस आई और माइनस आई इफेक्ट के हिसाब से बात करेंगे हम, resonance की बात नहीं कर सकते बिकॉज यहाँ कंजुगेशन पॉसिबल नहीं है। तो ऐसे इस केस में अगर आप आएँ तो देखिए सी एच टू यहाँ पे, यहाँ पे माइनस आई इफेक्ट ज़्यादा होगा, इसलिए एन ओ टू की प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा मिलेगी बिकॉज carbonanion की स्टेबिलिटी बढ़ेगी, निगेटिव चार्ज की शिफ्टिंग इधर ज़्यादा होगी। तो सेकंड नंबर, फिर फर्स्ट नंबर, यहाँ प्लस आई इफेक्ट हो रहा है जिसकी वजह से इसकी स्टेबिलिटी सबसे कम होगी। उसके बाद इसी तरह से हम नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 पे देखिए आप एन एच टू के साथ C S two minus present है। अब देखिए ये भी इलेक्ट्रॉन रिच, ये भी इलेक्ट्रॉन रिच, तो कंजुगेशन कैसे करें, क्योंकि हमने बताया कि ऑक्टेट रूल को पूरा करते हुए करना पड़ेगा। अगर सी एच टू माइनस अपना इलेक्ट्रॉन पेयर देता भी है तो क्या होगा, इसका ऑक्टेट वायलेट कर जाएगा, ये तकरीबन 10 इलेक्ट्रॉन बना देंगे, क्योंकि नाइट्रोजन के पास 2 दिख रहा है आपको, 4 यहाँ 4 2 6 प्रेजेंट है और ये 8 है, ऑलरेडी लेंगे 2 10 हो जाएंगे, तो ये पॉसिबल नहीं है, ना ही resonance प्रेजेंस हो सकता है ना ही कंजुगेशन पॉसिबल है, तो यहाँ resonance की बात नहीं करेंगे। सेकंड केस में अगर एन ओ टू पे आए तो हो सकता है कि देखिए एन ओ टू का जो ऑक्सीजन के पास डबल बॉन्ड प्रेजेंट है जो आपको दिखाई दे रहा है, ये अपना इलेक्ट्रॉन पेयर शिफ्ट कर सकते हैं और सी एच टू यहाँ से इलेक्ट्रॉन दे सकता है, मतलब कंजुगेशन पॉसिबल है, शॉर्ट ऑफ resonance हम कह सकते हैं। इसमें फ़ायदा है कि सब एटम का ऑक्टेट कंप्लीट है, यहाँ पे ऑक्टेट वायलेट कर रहा था। यहाँ पे देखिए सिर्फ यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी है सी एच थ्री का, यहाँ पे resonance नहीं, यहाँ पे हम करेंगे सिंपल सी बात हम बात कर सकते हैं, that is called plus I effect की हम बात करेंगे। प्लस आई इफेक्ट हमेशा निगेटिव एनायंस को डिक्रीज करता है स्टेबिलिटी, तो इस कंडीशन में हम बात ये मानेंगे कि यहाँ पे थोड़ा बहुत इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग टेंडेंसी होगी जो नेगेटिव क्लाउड को अपनी तरफ शिफ्ट कर सकता है, जिसकी वजह से एन ओ टू ज़्यादा प्रायोरिटी हम इसको देंगे resonance नहीं होने के बावजूद because of minus I effect की वजह से। तो नंबर 1 पे नंबर 2 आएंगे सबसे ज़्यादा स्टेबल, उसके बाद आएगा आपका पास माइनस आई इफेक्ट वाला नंबर 1, उसके बाद थर्ड नंबर पे प्रायोरिटी जाएगी वो प्लस आई इफेक्ट की वजह से यहाँ पे थर्ड प्रायोरिटी में आएगी, सबसे ज़्यादा अनस्टेबल होगा वो थर्ड वाला होगा। इसी तरह से कड़ी से आगे बढ़ते जाते हैं, देखिए यहाँ पे हमारे पास प्रेजेंट है C S three O C H minus C S three present है, यहाँ पे C S three C double bond O C H minus present है सी एस थ्री के साथ, यहाँ पे C S three minus present है, ऊपर से प्लस आई इफेक्ट देख सकते हैं दोनों साइड से।
यहाँ पे अगर आप गौर से देखें तो यहाँ पे resonance पॉसिबल नहीं है बिकॉज इसके पास ऑक्टेट कंप्लीट है। हमने बताया था पहले भी आपको कि resonance तभी होगा जब हर एटम का ऑक्टेट पूरा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो दस इलेक्ट्रॉन या या ज़्यादा इलेक्ट्रॉन लेके resonance नहीं बनाते, तो पहले में resonance पॉसिबल नहीं है। बट सेकंड में देखिए इलेक्ट्रॉन अगर शिफ्ट कर जाए ऑक्सीजन पे, कार्बन इलेक्ट्रॉन देखिए यहाँ डबल बॉन्ड बना सकता है। आप इस तरह से देख सकते हैं। देखिए अगर आपको समझना हो तो ऐसे भी देख सकते हैं, आपको तो बनाने की प्रैक्टिस भी हो जानी चाहिए आपको। सी लेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन अगर ऊपर शिफ्ट करेगा तो यहाँ माइनस चार्ज आएगा और यहाँ डबल बॉन्ड बन सकता है और यहाँ पे सी एच और यहाँ पे आपके पास सी एस थ्री आ जाएगी। तो इसमें कोई नुकसान नहीं हुआ इसको, ऑक्सीजन का भी ऑक्टेट पूरा है, कार्बन का ऑक्टेट पूरा है, ना इस पर कोई चार्ज आया। जाहिर सी बात है इसके यहाँ resonance भी हो रहा है जिसकी वजह से स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा सेकंड पोजीशन को मिलेगी। उसके बाद आएगी प्रायोरिटी यहाँ पे माइनस आई इफेक्ट की बात हम करेंगे ओके साथ, तो माइनस आई इफेक्ट को मौका मिलेगा क्योंकि एनायन को इलेक्ट्रॉन को थोड़ा शिफ्ट कर सकता है, अपनी तरफ ला सकता है, खींच सकता है। यहाँ पे क्या और उल्टा ये plus I effect electron density और ट्रांसफर करेंगे, उस कंडीशन पे कार्बन की एनायन की स्टेबिलिटी और ज़्यादा डिक्रीज करेगी। तो नंबर वन पे स्टेबिलिटी टू होगा, फिर वन, उसके बाद हम थ्री को देंगे। तो इस तरह से आप अगर अंडरस्टैंड करते हुए पढ़ते जाएंगे तो चीज़ समझ में आने लगी। अगला देखिए फिर carbonanion आ रहा है। देखिए carbonanion में प्रॉब्लम क्या है कि डायरेक्टली अगर ऑक्सीजन एटम प्रेजेंट है या लिंकअप है उससे, भले ही उसके पास, जैसे यहाँ पे carbonanion की हम बात करें, ऑक्सीजन के पास यहाँ देखिए इलेक्ट्रॉन पेयर प्रेजेंट है, यहाँ पे दो चार इलेक्ट्रॉन होंगे इसके पास, इलेक्ट्रॉन नहीं दे सकता क्योंकि इसके पास देखिए इलेक्ट्रॉन देगा तो इस कार्बन के पास पहले से ही एट इलेक्ट्रॉन है, तो टेन इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। इसका मतलब ये ऑक्टेट रूल को वायलेट करेंगे। सबसे ज़्यादा अनस्टेबल कोई होगा तो आपका इस कंडीशन में देखते हैं अभी वन है तो resonance की बात हम इसमें नहीं कर सकते। यहाँ पे भी resonance की बात नहीं होगी, यहाँ पर resonance की बात नहीं होगी। ऐसे कंडीशन में हम ये देख सकते हैं कि इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम जो हमारे पास इंडक्टिव इफेक्ट की हम बात करेंगे तो नेगेटिव है, ये इलेक्ट्रॉन देगा, ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इलेक्ट्रॉन दे सकता है, ट्रांसफर कर सकता है। यहाँ दूरी देखिए बढ़ेगी इसकी, यहाँ दूरी इसकी और बढ़ सकती है। तो यहाँ पे आई ऑक्सीजन जो है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की तरह एक्ट करेगा। सिंपल हम इसको माइनस आई इफेक्ट की नज़र से देखेंगे। माइनस आई इफेक्ट को अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जितना ज़्यादा करीब मिलेगी उसकी स्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे देखिए साइक्लिक ईथर के अंदर जो कार्बन अटैच हैं करीब नियर में होंगे, जिसके पास नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है, वो इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं आसानी से। यहाँ डिस्टेंस बढ़ेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दूर हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन देना मुश्किल होगा, इसलिए वन टू और थ्री इसका ऑर्डर कहलाएगा। यहाँ resonance अप्लाई नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ आप इसको इंडक्टिव इफेक्ट के जरिए देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ यहाँ पे साइक्लोहेक्सेनोन लिया है और यहाँ पे देखिए इसके इस कार्बन को हम अगर देखें अटैच कार्बन अल्फा कहलाता है, अल्फा पे नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है, टू पे नेगेटिव, थर्ड पे। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे नेगेटिव चार्ज, पॉजिटिव वाला तो बहुत प्रॉब्लम था, अनस्टेबल था। नेगेटिव में क्या है कि इलेक्ट्रॉन देगा तो यहाँ पार्शियल रेजोनेटिंग यहाँ बन सकते हैं, बॉन्ड यहाँ से शिफ्ट करेगा, यहाँ डबल बॉन्ड बन सकता है। आप ऐसे देख सकते हैं, अगर आपको दिक्कत आ रही है तो आप ऐसे देखिए, मैं दिखाता हूँ आपको कैसे बन सकता है ये। जैसे ये यहाँ पे प्रेजेंट है आपके पास, अगर ये डबल बॉन्ड यहाँ बनाएगा तो यहाँ पे ऑक्सीजन के बॉन्ड ऊपर शिफ्ट करेंगे, इसमें कोई ऑक्टेट रूल वायलेट नहीं हो रहा, सबके ऑक्टेट रूल पूरा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कंट्रीब्यूट कर रहा है। यहाँ पर रेजोनेटिंग नहीं होगा, यहाँ रेजोनेटिंग नहीं हो सकता। देखिए बहुत फर्क पड़ गया। अगर आप सी डबल बॉन्ड हो लेंगे तो देखिए जितना करीब है ये ज़्यादा स्टेबल है, ऑक्सीजन है तो भी करीब है, ज़्यादा स्टेबल है, आपने ईथर भी कंडीशन में भी देखा था। इसमें वन टू थ्री हो जाएगा। यहाँ भी हमने resonance की बात खाली फर्स्ट केस में की, बाकी सेकंड थर्ड को हम इंडक्टिव इफेक्ट के हिसाब से देखते हैं।
अगला एग्जाम्पल देखिए हमारे पास C H two minus C double bond, directly but यहाँ resonance देखिए बना सकता है, एरो देगा डबल बॉन्ड, यहाँ भी resonance बना सकता है। बट प्रॉब्लम क्या है, resonance के साथ साथ एक प्रॉब्लम और आ गई। प्रॉब्लम क्या आ गई, resonance का मतलब यहाँ साथ में देखिए, ये अगर हमारे पास ये प्रेजेंट दिखाई दे रहा है आपको, तो इस केस में क्या है, देखिए प्लस आई इफेक्ट भी शो कर रहा है, ये प्लस आई इफेक्ट भी शो कर रहा है। तो प्लस आई इफेक्ट carbonanion की स्टेबिलिटी को रिड्यूस करता है, इसी वजह से क्या है कि इसकी स्टेबिलिटी फर्स्ट वाले की ज़्यादा होगी, सेकंड वाले की कम होगी। थर्ड वाले में क्या है, ना रेजोनेटिंग बन पा रहा है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ इंडक्टिव इफेक्ट हो सकता है। अगर हम बात करें तो वो इस तरह से कि अगर हम देखें तो कार्बन को यहाँ इलेक्ट्रॉन डबल बॉन्ड, थर्ड वाला सबसे ज़्यादा अनस्टेबल, क्योंकि यहाँ सिर्फ ना ही प्लस आई इफेक्ट प्रॉपर हो पा रहा, ना ही आपका resonance हो पा रहा है। इस तरह से resonance और प्लस आई इफेक्ट को साथ कंबाइंड फॉर्म में आप देख सकते हैं। ये चीज़ हमेशा रखिएगा, अगर डबल बॉन्ड, अगर किसी एलिमेंट के पास नेगेटिवली चार्ज एक कार्बन एटम प्रेजेंट है, कार्बन नेगेटिव है, अगर उसके साथ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन प्रेजेंट है या ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन, तो वैसे केस में सबसे मोस्ट स्टेबल एनायन बनते हैं, क्योंकि वो resonance कंट्रीब्यूट करते हैं। डबल बॉन्ड के पास सी एच माइनस है, इस बात रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होगा। डबल बॉन्ड के पास यहाँ रेजोनेटिंग बनेगा, बट साथ में देखिए ओ एच प्रेजेंट है, डबल बॉन्ड इलेक्ट्रॉन रेजोनेटिंग में साथ में प्लस आई इफेक्ट प्रेजेंट है। यहाँ पे देखिए C S three C S two minus, इन सबको देखना है। फर्स्ट में देखिए सिर्फ रेजोनेटिंग कर रहा है, और हम जानते हैं कि एच वाले माइनस प्लस आई इफेक्ट बहुत ही जीरो, कुछ नहीं मानते ना इंडक्टिव प्लस करता ना माइनस करता। अगर टेबल को देखें इंडक्टिव इफेक्ट में, वहाँ एच को सेंटर में रखा गया था। यहाँ पे अगर देखिए चौथे नंबर पे यहाँ पे हम कह सकते हैं there is a plus I effect, तो इसकी हालत तो सबसे ख़राब हो जाएगी। तो फर्स्ट वाले में देखिए, सेकंड वाले में प्रॉब्लम क्या है कि ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से दे सकता है और इलेक्ट्रॉन यहाँ से resonance इसमें हो सकता है, resonance यहाँ से भी हो सकता है, यहाँ से भी इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, यहाँ से भी इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, बट यहाँ carbonanion की स्टेबिलिटी की हम बात कर रहे हैं। थर्ड नंबर पे देखिए यहाँ इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहे हैं, यहाँ टी डबल बॉन्ड डायरेक्टली, यहाँ पे प्लस, यहाँ सी एस थ्री सी ओ, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप प्रेजेंट है। और सेकंड वाले में देखिए resonance हो रहा है, साथ में ओ एच ग्रुप प्रेजेंट। तो ओ एच ग्रुप हम जानते हैं यहाँ पे माइनस आई इफेक्ट कर सकता है, और माइनस आई इफेक्ट यहाँ पे नुकसानदेह इसलिए हो रहा है देखिए कि अगर ये मान लीजिए आपके पास ओ एच प्रेजेंट है, अगर ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करेंगे तो प्रॉब्लम क्या आएगी दिखाता हूँ मैं आपको। कार्बन अगर यहाँ से, ऑक्सीजन यहाँ से माइनस चार्ज प्रेजेंट है यहाँ पे, और यहाँ डबल बॉन्ड बना भी लेता है किस तरह से सी एच टू ऐसे, तो इससे क्या होगा कि पाई इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी यहाँ पे शिफ्ट करना शुरू करेगी, जिसकी वजह से माइनस आई इफेक्ट इसके लिए थोड़ा हार्मफुल हो जाएगा या माइनस आई इफेक्ट। तो थ्री नंबर पे अगर हम देखें तो विड्रॉइंग पावर की वजह से थोड़ा सा इसकी स्टेबिलिटी घट रही है। फोर्थ नंबर में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग कैपेसिटी बढ़ रही है। जाहिर सी बात है जब इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग कैपेसिटी यहाँ पे नेगेटिव चार्ज में जब रेजोनेटिंग के साथ ये सपोर्ट करेगा तो इस कंडीशन में थर्ड वाले की प्रायोरिटी ज़्यादा मिलेगी। उसके बाद फोर्थ नंबर में जाहिर सी बात है यहाँ पे प्लस आई इफेक्ट इसको और वीक कर रहा है, सबसे हालत ख़राब हो जाएगी इस केस में। इस तरह से आप देख सकते हैं कि कहाँ पे आपका प्लस आई इफेक्ट, कहाँ पे माइनस आई इफेक्ट और साथ में resonance स्ट्रक्चर, इन सबको कंबाइंड इफेक्ट के साथ हम स्टेबिलिटी को चेक कर सकते हैं।
अभी हम हाइपर कंजुगेशन की बात यहाँ पे नहीं कर रहे हैं, बाद में डिटेल करेंगे क्या है। दूसरा कंपाउंड देखिए हमारे पास C H two minus C O, C H two C double bond O, diketone है, सी एच माइनस यहाँ प्रेजेंट है, सी एच माइनस यहाँ प्रेजेंट है, सी एच यहाँ पे सी एच टू माइनस आखिरी में प्रेजेंट है। ये देख सकते हैं लास्ट वाला तो रेजोनेटिंग बना ही नहीं रहा। सबसे पहले हम देखेंगे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। देखिए यहाँ सी और ओ के बीच में बन रहा है, यहाँ दो साइड बन सकते हो तो नंबर वन प्रायोरिटी मिलेगी। इधर से भी डबल बॉन्ड बन शिफ्ट करेगा, यहाँ भी डबल बॉन्ड। उसके बाद यहाँ देखें तो यहाँ डबल बॉन्ड भी शिफ्ट कर रहा है, लेकिन साथ में प्लस आई इफेक्ट भी हो रहा है, इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इसलिए मैं कमजोर हो गया। यहाँ पे सिर्फ इलेक्ट्रॉन रेजोनेटिंग शो कर रहा है तो सेकंड नंबर प्रायोरिटी सिर्फ resonance वाले को मिलेगा। यहाँ पे resonance के साथ साथ ये प्लस आई इफेक्ट शो कर रहे हैं, यहाँ पे कुछ नहीं शो कर रहे हैं, ना ही resonance है, हम थोड़ा बहुत कहते हैं तो प्लस आई इफेक्ट शो कर रहे हैं, तो इसलिए सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा फोर्थ नंबर। नंबर प्रायोरिटी पर two is more than two number one पे आएगा क्योंकि यहाँ पे टू साइड resonance है। उसके बाद यहाँ पे देखिए नंबर वन को मानेंगे बिकॉज यहाँ पे कोई प्लस आई इफेक्ट नहीं हो रहा है। उसके बाद नंबर थ्री पे हम मानेंगे plus I effect with resonance, और थर्ड वाले में सिर्फ हम प्लस आई इफेक्ट की बात करेंगे। अब ये देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसके अंदर। देखिए यहाँ पे देखिए डाइकीटोन्स के अंदर एक सवाल पूछे जाते हैं, सबसे एसिडिक स्ट्रेंथ किसका ज़्यादा होगा, जिसका एसिडिक हाइड्रोजन कौन से वाले होंगे, फर्स्ट वाले होंगे, सेकंड वाले होंगे, थर्ड वाले होंगे, फोर्थ वाले होंगे। Acidic strength is directly proportional stability, जिसकी एनायन की स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी उसका एसिडिक स्ट्रेंथ उतना ज़्यादा होगा, मतलब वो अपना एच प्लस आयन फास्ट देगा ताकि उसके कंपाउंड की स्टेबिलिटी ज़्यादा बन पाए। तो अभी पीछे पढ़ा आपने जो सेकंड पोजीशन प्रेजेंट है, ये दो साइड अगर एच प्लस आयन रिलीज करेगा तो रिलीज करने से क्या बेनिफिट है, रिलीज करने से बेनिफिट ये मिलेगा इसको कि वो यहाँ पे अगर यहाँ से एच को हटाता है तो यहाँ पे चार्ज क्या माइनस आएगा, जिसकी वजह से ये डाई कीटोन्स इधर भी रेजोनेटिंग करेंगे इधर भी करेंगे, इसलिए ये पहली फुर्सत में चाहेंगे कि अपना एच प्लस आयन रिलीज करें, इसका एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा होगा एच टू का। उसके बाद नंबर वन का जैसा पीछे पीछे पढ़ चुके हैं, उसके बाद आएगा नंबर थ्री का, उसके बाद नंबर फोर का। तो सबसे एसिडिक हाइड्रोजन कौन होगा, ये डाइकीटोन्स के बीच वाला जो प्रेजेंट टू वन थ्री ऑर्डर। इस तरह से आप एसिडिक नेचर को भी देख सकते हैं। मैं टॉटोमरिज्म की बात करूंगा जब आपके मैं स्टीरियोआइसोमर्स की बात की जाएगी तो वहाँ पे आइसोमरिज्म पे डिस्कस करूंगा डिटेल। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास फ्लोरीन एनायन के साथ halogen की कंडीशन क्या होती है। Fluorine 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 directly linkup है, लेकिन इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है तो यहाँ इलेक्ट्रॉन दे नहीं सकता क्योंकि ऑक्टेट ऑलरेडी पहले से कंप्लीट है, तो यहाँ resonance नहीं, हम सिर्फ माइनस आई इफेक्ट का ख्याल रखेंगे इसमें। माइनस आई इफेक्ट देखें जहाँ जितना दूर होगा, जितना करीब होगा माइनस आई इफेक्ट उतना ज़्यादा उसकी स्टेबिलिटी देखिए ज़्यादा होगी, क्योंकि फ्लोरीन क्या होगा, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्राइंग ग्रुप यहाँ बन जाएगा, resonance तो कर नहीं पा रहा है तो ये इलेक्ट्रॉन विड्राइंग टेंडेंसी ज़्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन थोड़ा शिफ्ट करेगा, इसके स्टेबिलिटी बढ़ाएगा। ये थोड़ा दूर हो गया, ये सबसे दूर हो गया। सबसे स्टेबल अगर हम देखें तो यहाँ पे due to minus I effect concept apply करके हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे इंडक्टिव इफेक्ट के हिसाब से, third one is more stable than second one then first one. इस तरह से आप आगे देख सकते हैं। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव पे आएंगे, देखिए क्लोरीन के साथ अटैच है C H two, chlorine directly attached है, क्लोरीन आपके पास एक कार्बन के बाद अटैच है, तो देखिए हम जानते हैं क्लोरीन के पास भी माइनस आई इफेक्ट होता है। दूसरी बात बेनिफिट क्या थ्री डी ऑर्बिटल खाली होते हैं तो ये इलेक्ट्रॉन पेयर ले सकते हैं, पार्शियल डबल बॉन्ड बना सकते हैं, तो second one is more stable than first one. यहाँ पे देखिए resonance और इंडक्टिव इफेक्ट के दोनों की कहानी अजीब गरीब है। Opposite effect for cation, resonance effect cations के लिए अगर बढ़ता है, सपोर्टिंग इफेक्ट ऑफ एनायन, ये दोनों अपोजिट होते हैं एक दूसरे के लिए, याद रखना है आपको, resonance इफेक्ट और इंडक्टिव इफेक्ट।
Why C H less electron withdrawing than aldehyde and two oxygen atom? दो ऑक्सीजन एटम होने के बावजूद ऑक्सीजन कार्बोक्सिलिक जो है ज़्यादा अच्छा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप नहीं होता। इसको समझने के लिए हमें देखना पड़ेगा क्या वजह हो सकती है। तो हम सामने यहाँ पे सी एच ओ भी बना देते हैं आपके लिए, तो आपको बात समझ में आ जाएगी। C double bond O, C double bond O के साथ अगर मान लीजिए आपके पास यहाँ एच प्रेजेंट है एल्डिहाइड से, एल्डिहाइड और हम यहाँ पे कार्बोक्सिलिक दोनों की बात कर रहे हैं, C H two, C H two minus charge present है मान लीजिए यहाँ पे, तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देगा इसको, ये देगा इसको, जाहिर सी बात है बॉन्ड की शिफ्टिंग होगी। बट इसमें प्रॉब्लम है कि इधर के साथ जो ओ एच का ऑक्सीजन है ये भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का क्रॉस resonance बना सकता है, जिसकी वजह से क्या होगी, इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने की टेंडेंसी इसकी कमजोर पड़ जाएगी। जिसमें ओ एच और सी एच टू दो साइड से होगा तो इसलिए रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर उसको स्टेबलाइज करेगा, तो इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या करता है, वो रेसिस्ट करता है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग, विड्रॉइंग टेंडेंसी को। यहाँ पे सिर्फ क्या एक इलेक्ट साइड से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होगा, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करेगा, तो आप देख सकते हैं अगर इलेक्ट्रॉन शिफ्ट किया तो यहाँ प्लस चार्ज आएगा। यहाँ प्लस चार्ज को या तो ये डबल बॉन्ड सपोर्ट करे या तो कोई सपोर्ट करे, हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी कम होगी। यहाँ पे कंप्लीट लोन पे इलेक्ट्रॉन देने के बाद कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर इसके स्टेबलाइज कर देता है, जिसकी वजह से इसके इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग टेंडेंसी एल्डिहाइड और कीटोन से कम हो जाए, हमेशा एल्डिहाइड कीटोन से कम हो जाएगी कार्बोक्सिलिक। यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट नोट है कि अगर halogen किसी निगेटिवली चार्ज कार्बन एटम के साथ, सिर्फ फ्लोरीन को छोड़ के अगर किसी halogen के साथ अटैच्ड है तो resonance वहाँ सिर्फ पॉसिबल है due to vacant d orbital, क्योंकि फ्लोरीन में ऐसा नहीं होता, वहाँ पे टू पी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन का ऑर्बिटल ओवरलैपिंग होती है, ये हमेशा रखना। क्लोरीन के बहुत अच्छा इफेक्टिव resonance शो करता है, बट ब्रोमीन और आयोडीन की हम बात करें तो four D five D orbital काफ़ी बड़ा होता है और बहुत इफेक्टिव ओवरलैपिंग नहीं हो पाती। इसलिए हम अगर बात करें टू पी ओवरलैपिंग जो फ्लोरीन करता है वो सबसे ज़्यादा स्टेबल ओवरलैपिंग करेगा। तो फ्लोरीन और क्लोरीन दोनों जो है इफेक्टिव resonance शो करते हैं other than three compare to minus I effect. तो फ्लोरीन के एनायंस के साथ और क्लोरीन can में बहुत ही इफेक्टिव resonance शो करेंगे एज कंपेयर टू हम अगर बात करें क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन की बात। उसके एस्पेक्ट में अगर देखें तीनों कंपेयर में माइनस आई इफेक्ट सबसे स्ट्रॉन्ग अगर किसी का है तो वो फ्लोरीन का ही होता है। तो हमेशा देखिएगा अगर halogen अगर प्रेजेंट है आपके पास तो याद रखिएगा प्लस आई इफेक्ट को हम डोमिनेट मानते हैं एज कंपेयर टू, इसका हमें ख्याल रखना है इस चीज़ का हमेशा। प्लस आई इफेक्ट हमेशा halogen के केस में प्लस आर इफेक्ट को मात दे देता है, मतलब resonance इफेक्ट ज़्यादा स्टेबल माना जाता है। जैसे यहाँ पे F C S two minus है, C L C S two minus है, B R C S two minus, I C S two minus. इस केस में क्लोरीन के पास डी ऑर्बिटल खाली होने की वजह से इसकी स्टेबिलिटी हम ज़्यादा मानते हैं as compare to second overlapping की बात करें तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन लेना ये पसंद करेगा because D orbital खाली है। आप ऐसे जानते हैं पहले से इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्लोरीन की ज़्यादा होती है फ्लोरीन से, यहाँ पर क्लोरीन को एज मिलता है, उसके बाद फ्लोरीन, उसके बाद अब फ्लोरीन में प्रॉब्लम क्या है कि इलेक्ट्रॉन एटम बहुत छोटा है, यहाँ इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होता है जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन को संभालना इसके लिए बड़ी मुश्किल बात हो जाती है। रिपल्शन की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ओवरलैपिंग तो अच्छा हो रहा है, इलेक्ट्रॉन ये भी ले रहा है, बट इससे ज़्यादा इफेक्टिव नहीं हो पाता, क्लोरीन ज़्यादा इफेक्टिव। टू वन थ्री फोर ये ऑर्डर होगा, इस ऑर्डर को हमेशा ध्यान में रखना है।
ऐसे अगर हम carbonanion में आएंगे C F three minus, C C L three minus, C B R three, C I three minus, इस केस में भी देखिए क्लोरीन को फर्स्ट प्रायोरिटी मिलेगी, फिर फ्लोरीन, बाकी ब्रोमीन आयोडीन जो है सेम एज वही है। एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करें C S C L three, C H F three, C B R three और सी आई थ्री, फिर भी क्लोरीन क्लोरोफॉर्म का जो एच होगा वो एक्टिव होगा, क्योंकि सी एल यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी शो करेगा, एच को वहाँ से हटा देगा ताकि ऑर्बिटल वहाँ पे खाली हो जाए, तो एच एटम यहाँ बहुत फास्टली क्लोरोफॉर्म को मिलेंगे C H I three as compare to C H F three, C B R three, C I three. ये सब एक्सेप्शनल कंडीशन, इस पर बहुत गौर करने की बात है। ये आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी। मैंने पूरी कोशिश की, जहाँ तक resonance की बात करें, resonance के इफेक्ट की बात करें, मेसोमेरिक की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, resonance में इससे ज़्यादा नहीं है, halogen के थोड़े एक्सेप्शनल केसेस थे जिसके बारे में मैंने आपको डिटेल डिस्कशन करके बताया। आई होप आपको ये resonance इफेक्ट समझ में आया होगा। Thanks for watching my videos and try to subscribe my channel.